Bicycle बहुत ही कॉमन और useful vehicle for travelling short distances when limited to one और टू पीपल। ये बहुत ही पॉपुलर चॉइस है among students and the fitness freak people. Bicycle आज के टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। इसका कारण ये है कि जिस हिसाब से पॉल्यूशन बढ़ रहा है, अगर हम लोग bicycle राइड करते हैं तो unlike car, buses and bike ये पेट्रोल और डीजल यूज नहीं करता है, जिस वजह से किसी तरीके का इमिशन नहीं होता है और ये एटमॉस्फेयर को और हार्म होने से बचाता है और इन्वायरमेंट को ग्रीन रखता है। इसके अलावा riding bicycle is a great exercise, it helps us to prevent from cardiovascular diseases और ये बहुत ही अच्छा एक्सरसाइज भी है लेग्स के लिए and for the entire body. इसके अलावा अगर कभी साइकिल से एक्सीडेंट भी होता है तो उतना ज़्यादा इंजरी या डैमेज नहीं होगा जितना ज़्यादा बाइक, कार या बस की वजह से एक्सीडेंट में हो सकता है। साइकिल का स्ट्रक्चर बहुत सिंपल है। स्टील का फ्रेम होता है, दो पेडल, एक चेन ड्राइविंग सिस्टम, दो टायर और वह सीट फॉर सिटिंग। ऑलमोस्ट सबने साइकिल चलाया है, लेकिन हम सबने कभी ये ध्यान नहीं दिया कि जब हम साइकिल का पैडल फॉरवर्ड की तरफ मारते हैं तो साइकिल आगे बढ़ता है, लेकिन जब पेडल हम लोग बैकवर्ड मारते हैं यानी उल्टा घुमाते हैं तो साइकिल पीछे नहीं आता है। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ऐसा क्यों होता है। ये डिफरेंट पार्ट्स है साइकिल का, frame, handle bars, brake, brake lever, pedal, gear, chain. लेकिन आज हम लोग जिसके बारे में बात करेंगे और जो फोकस पॉइंट है वो है रियर स्प्रोकेट के बारे में, जिसको येलो लाइन से हाईलाइट किया गया है। इसको जब हम लोग और क्लोजली देखेंगे तो ये हम लोग को कुछ ऐसा दिखेगा। इसमें तीन मेजर पार्ट है। एक है हब, उस हब के इनसाइड एक एक्सल है। एक्सल बेसिकली एक शाफ्ट होता है जो किसी भी यूनिट को एक बनाता है, और एक एंड में रैचेट स्प्रोकेट है जो मेन मैकेनिज्म है, जिसके वजह से साइकिल को जब हम लोग फॉरवर्ड पेडल लगाते हैं तो वो आगे की तरफ मूव करता है और जब बैकवर्ड पेडल लगाते हैं तो बैकवर्ड मूव करने से रोकता है। ये सारा मैकेनिज्म ये रैचेट स्प्रोकेट में है। रैचेट स्प्रोकेट को जब हम लोग फर्दर और डिसमेंटल करेंगे, खोलेंगे, तो वो हम लोग को कुछ ऐसा दिखेगा। उसके आउटर एज पे तीथ होगा, स्प्रोकेट का तीथ। इनर साइड जो है वो हब का आउटर एज होगा। इन दोनों के बीच में रैचेट एक मैकेनिकल एलिमेंट है जो समवॉट स्प्रोकेट की तरह है, वो दिखेगा। इसके अलावा एक पॉल होगा। पॉल का एक एंड स्प्रिंग से अटैच होगा और उस स्प्रिंग का अनदर एंड जो है वो हब के बॉडी से अटैच होगा। और इसमें जो ग्रीन एरो है वो शो कर रहा है फॉरवर्ड मूवमेंट ऑफ पेडल और जो रेड एरो है ये शो कर रहा है बैकवर्ड मूवमेंट ऑफ पेडल। तो जब हम लोग फॉरवर्ड पेडल लगाएंगे तो पॉल रैचेट में फंस जाएगा।
और इस पूरे यूनिट को लेकर के घूमेगा, जिस वजह से जब हम लोग फॉरवर्ड पेडल लगाते हैं तो वो एक्सल पूरे टायर को लेकर के घूमता है तो साइकिल मेरा फॉरवर्ड मूव करता है। बट जब हम लोग बैकवर्ड पैडल लगाते हैं तो रैचेट पॉल को प्रेस करके सिर्फ सिंगल यूनिट में घूमता है, जिस वजह से ये पूरे एक्सल को, पूरे हब को नहीं घुमा पाता है और साइकिल मेरा बैकवर्ड की तरफ मूव नहीं करता है। इसी वजह से जब हम लोग साइकिल में फॉरवर्ड पेडल लगाते हैं तो साइकिल मूव करता है, लेकिन जब हम लोग बैकवर्ड पेडल लगाते हैं तो साइकिल मूव नहीं करता है।